मध्यपरदेश के हरदा में पटाका फैक्टरी में हुए ब्लास्ट मामले में बड़ी कारवाई हुई है पुलिस ने तीन आरोपियों को गरफतार कर लिया है और इसमें मुख्या आरोपी राजेश अगरवाल भी शामिल है विसफोटक अधिरियम के तहट राजेश अगरवाल, सुमेश अगरवाल और रफिक खान को गरफतार किया गया है पटाकों के बलास्ट में अब तक 11 लोगों की मौत हो चुकी है वहीं 200 के करीब लोग खायल है गटनास्तल पर अभी भी पुलिस फोर्स तैनात है और मलबा हटाने का काम जारी है